देखिए, एक क्विक ओवरव्यू ले लेते हैं जो मुख्तलिफ़ किस्म की डेटा टाइप्स जिनका हमें Programming के पॉइंट ऑफ व्यू से पता होना चाहिए। इंटीजर, रियल, कैरेक्टर की बजाय हम इसको कैर कहते हैं, C H A R, string data type और बूलियन। अच्छा, मैंने हर एक के साथ उसकी वो एक डेफिनेशन आपको नज़र आ रही है। इंटीजर जो होता है एक होल नंबर वैल्यू होती है। अब किस किस्म का अगर मैं आपको बताऊं इंटीजर वैल्यूज़ कैसी होती हैं, फाइव एक इंटीजर वैल्यू है, माइनस फाइव भी एक इंटीजर वैल्यू है, zero, twenty five, easy to understand, right. अच्छा, रियल नंबर कैसे होते हैं? बेसिकली रियल नंबर वो होते हैं जिन नंबर्स के साथ एक फ्रैक्शनल पार्ट होता है, राइट। मसलन इसकी एग्जांपल हम देख लेते हैं, जो आपको पाई की वैल्यू है नाइन पॉइंट एट वन, जो ग्रेविटी की वैल्यू है, राइट, या फिर कोई नेगेटिव वैल्यू है। अच्छा, यहाँ पे ये बात भी है, आ, जैसे ये फाइव था, ये एक इंटीजर वैल्यू थी, होल नंबर था। अगर हम यहाँ पे फाइव पॉइंट ज़ीरो लिखें ना, तो इसको भी हम रियल नंबर ही समझेंगे, because ये रियल नंबर लिखते हुए उन्होंने बताया है कि इस नंबर के साथ फ्रैक्शनल पार्ट ज़ीरो है, राइट। कई दफ़ा होता है ना, फ्रैक्शनल पार्ट वाकई ज़ीरो होता है किसी नंबर के साथ, बट ये देखिए ना, ये नंबर लिखते हुए इस चीज़ की, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखा गया कि साथ में डेसिमल के बाद एक फ्रैक्शनल पार्ट इंक्लूड करें, इवन दो वो ज़ीरो है। तो अगर आपके पास इस तरह की वैल्यूज़ इस्तेमाल हो रही हैं Programming के अंदर, तो उनकी डेटा टाइप आपको क्या रखनी चाहिए, रियल डेटा टाइप रखनी चाहिए। तो this is an example of a real data type and this would be an example of an integer. अच्छा देखिए, यहाँ पे हमारे पास क्या डेटा टाइप है, कैर की है। एक सिंगल कैरेक्टर को कैर कहते हैं। इंपॉर्टेंटली इसकी वैल्यूज़ कैसे हो सकती हैं याद रखिए, इस जब हम कैर होता है ना, तो उसकी वैल्यूज़ जब भी हम लिखते हैं उसके गिर्द सिंगल कोट डालते हैं, जैसे lower case A, upper case A, जैसे कि ये हैश का सिंबल है, राइट। याद रखिएगा ये सिंगल कैरेक्टर होता है, सिंगल कैरेक्टर। अच्छा, और इसके अलावा फॉर एग्ज़ाम्पल कोई डिजिट भी हो सकता है, राइट, पर ये डिजिट जिसके गिर्द हमने कोट डाला होता है ये नॉन न्यूमेरिक होता है, इसको आप कैलकुलेशन में नहीं इस्तेमाल कर सकते, राइट। जैसे कि नाइन हो गया, ये नाइन कैलकुलेशन में इस्तेमाल नहीं हो सकता। जब आ, इसको हम एज ए कैरेक्टर यूज़ कर रहे हैं इस डिजिट को, तो then this can not be used in numerical calculations. और ये कैरेक्टर के तौर पे जब यूज़ कर रहे होते हैं तो हमने, हमें पता है कि हमने इसके गिर्द क्या डाला होता है, सिंगल कोट डाला होता है, राइट। ओके, उसके बाद क्या, उसके बाद हमारे पास जो डेटा टाइप है वो स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग जो होती है उसके गिर्द हमेशा हम डबल कोट्स डालते हैं, राइट, डबल कोट्स। अच्छा, अब जो स्ट्रिंग है लाजमी नहीं कि उसके अंदर कोई String can have zero characters and string can have more characters. ये देखिए, ये जो मैंने यहाँ पे ये ये स्ट्रिंग वैल्यू डबल कोट से शो की है, इसके दरमियान में कोई भी वैल्यू नहीं है, right? So this is a string value with zero characters, but can we have string values with larger number of characters? Is this a valid string value? Yes, right? Uh, तो तो इसके अंदर ज़ीरो कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं और मल्टीपल कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं। अच्छा, मगर इसमें कैरेक्टर में फ़र्क क्या है? कैरेक्टर में हमेशा सिंगल कैरेक्टर होगा। क्या स्ट्रिंग वैल्यू के अंदर सिंगल कैरेक्टर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, मगर हमने कैसे इंडिकेट करना है? उसके लिए डबल कोट्स डालने हैं। डबल कोट्स होंगे तो ये क्या है? ये एक स्ट्रिंग वैल्यू है, और सिंगल कोट होगा तो ये क्या है? आ, ये एक कैरेक्टर है। अच्छा, इसके बाद क्या बूलियन आ गया। कुछ वेरिएबल्स हमारे होते हैं, उनकी डेटा टाइप बूलियन होती है, तो उनको हम क्या वैल्यूज़ देंगे? ट्रू फॉल्स देंगे। जैसे कि मैं जल्दी से एक वेरिएबल डिक्लेयर करता हूँ जिसका नाम मैं फ्लैग रखता हूँ। ये वेरिएबल का आइडेंटिफायर है, वेरिएबल का नाम है फ्लैग, और इसकी डेटा टाइप मैं बूलियन रखता हूँ, राइट? इसकी डेटा टाइप बूलियन है, ये मैं ई बनाया हुआ है। अब देखिए, फ्लैग को मैं इनिशियल वैल्यू दूंगा, फ्लैग को जो मैं इनिशियल वैल्यू दूंगा वो क्या दूंगा? आ, मैं ट्रू लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल। तो याद रखिएगा, इस ट्रू के गिर्द ना मैंने कोट्स डाले ना डबल कोट्स डाले, ये ऐसे ही लिखूंगा। तो जो बूलियन वैल्यू होती है ये आप इसके गिर्द कोई कोट्स नहीं डालते, वो आप ऐसे ही लिखते हैं। ओके, होपफुली आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया है। मुख्तलिफ़ तरह की वैल्यूज़ का पर्टिकुलरली आपको ये पता होना चाहिए, जो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ट्रिकी तो नहीं कहना चाहिए पर फिर भी अवेयरनेस होनी चाहिए। 5.0 एक रियल वैल्यू है, मगर 5 क्या है? एक इंटीजर वैल्यू है। अच्छा, कैरेक्टर के अंदर जब भी एक एक, एक तो कैरेक्टर के अंदर कैरेक्टर वेरिएबल जो भी होगा हम इस बनाएंगे, अगर इस्तेमाल करेंगे तो उसके अंदर सिर्फ एक सिंगल कैरेक्टर वैल्यू असाइन की जा सकती है। अच्छा, बाय the way, ये जो वैल्यूज़ होती है ना, जैसे ये minus five, zero, twenty five, three point one four, इनको इसको कभी कभार लिटरल भी कहते हैं। वैल्यू को क्या कहते हैं? वैल्यू को अगर मैं कहूँ दूसरा नाम आप इसको लिटरल भी कह सकते हैं। तो देखिए, अच्छा खैर ये तो ऐसी एक टेक्निकल टर्मिनोलॉजी थी कि कहीं ना कहीं एग्ज़ाम में शायद आना चाहिए। तो जब भी कुछ किसी लिटरल के बारे में पूछा जाए तो बेसिकली वो आपसे वैल्यू पूछ रहे हैं कि इंटीजर वैल्यू किस किस्म की होती है या इंटीजर लिटरल किस किस्म का होता है, तो आप लिख सकते हैं minus five, zero, twenty five, या रियल लिटरल किस तरह का होता है, three point one four, nine point eight one, five point O, right. तो ये पूछा जा सकता है इस तरह। ए, तो अच्छा, अब हम कहाँ पे थे? हम ये देख रहे थे कि कैरेक्टर जो है वो उनको कैर डेटा टाइप जो होती है उसमें सिंगल कैरेक्टर होता है, उसके गिर्द सिंगल कोट होता है, ये सिंगल कोट्स होते हैं, राइट। और जबकि जो स्ट्रिंग होती है, स्ट्रिंग वैल्यू वो उसके अंदर ज़ीरो और मोर कैरेक्टर्स हो सकते हैं और हम कैसे स्ट्रिंग वैल्यू को इंडिकेट करते हैं? डबल कोट्स की मदद से। और फाइनली हमने बूलियन डिस्कस किया था, सिर्फ़ दो ही वैल्यूज़ पॉसिबल है ट्रू एंड फॉल्स और जब हम ट्रू एंड फॉल्स लिखते हैं तो इसके गिर्द ना सिंगल कोट डालते हैं, ना डबल कोट डालते हैं।